ये टैटू नहीं है, एक इमोशन है जो आज मैं अपने हाथों पर करवा रही हूँ। इस टैटू को बनवाने के लिए मैं कई सालों से सोच रही थी और फाइनली एक दिन मुझे ऐसा मिला कि मैंने अपने हाथ पर करवाया मॉमी नाम का टैटू। जी हाँ, ये टैटू मैंने अपने बर्थडे के दिन कराया। इससे शुभ दिन और मिल नहीं सकता था माँ को अपने हाथों में प्रिंट करवाने का। तो सबसे पहले मैं थी साउथ एक्स में, जहाँ पर ये टैटू की शॉप है। यहाँ पर मैंने बहुत सारे फॉन्ट देखे, मुझे सबसे अच्छा फॉन्ट मॉमी वाला ही लगा। इन्होंने हिंदी और इंग्लिश के दो फॉन्ट दिखाए थे, लेकिन मेरा मानना था इंग्लिश में लिखा जाए क्योंकि हिंदी में थोड़ा छोटा लिखता और मुझे बिल्कुल हार्ट बीट टाइप टैटू चाहिए था जिसमें वो लाइंस जाए, तो इसीलिए मैं रेडी थी वही टैटू करवाने के लिए। हमने सारी फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करी और फिर हमें एक रूम में लेकर गए जहाँ पर हमने जहाँ पर हमें बैठाया गया। उसके बाद भैया ने बोला अपनी चूड़ियाँ उतार दो एक हाथ की। सच बताऊँ तो दुख हो रहा था मुझे कि मेरे को चूड़ियाँ उतारनी पड़ रही हैं। चूड़ियाँ उतारने के बाद भैया ने एक प्रिंट रखा ताकि जो टैटू है उसकी शेप बिल्कुल परफेक्ट आए। जैसे कि आप देख सकते हो उन्होंने मेरी कलाई पर ये नाम लिख दिया था। बहुत अच्छे से क्लीन कर कर इंजेक्शन को भी हमने देखा था, बिल्कुल नया था, एक्सपायरी इसकी 2024 की थी। तो जब भी आप टैटू करवाने जाओ ना, उसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लेना निडल की, वरना ना आपको इन्फेक्शन हो सकता है हाथों में। खैर, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी और नर्वस भी थी क्योंकि मैं अपने हाथों में दूसरा टैटू करवा रही थी और भैया का मानना ये था कि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा थिन है तो हो सकता है पेन होगा। तो भैया ने बोला था ऊपर करवा लेना, लेकिन ठीक इसी के नीचे मैंने एक टैटू करवाया था, तो मैंने सोचा उसी के सामने मैं टैटू करवाऊंगी क्योंकि ये दोनों टैटू मेरी लाइफ के बहुत स्पेशल है। पहला तो है मेरे हस्बैंड का नाम और दूसरा है मॉमी, क्योंकि मैं अपनी मम्मी को बचपन से मॉमी ही बोलती हुई आ रही हूँ, इसीलिए ये टैटू करवाने के बारे में मैंने सोचा। लेकिन जैसे ही निडल स्टार्ट हुई ना, पेन होना स्टार्ट हो गया। इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था कि पूछो मत, ऐसा लग रहा था कि इंजेक्शन पता नहीं कहाँ कहाँ से लगाए जा रहे हैं। बहुत दर्द हो रहा था। स्किन थिन थी ये तो मुझे पता था, लेकिन इतनी थी आज मुझे पता चला। तो मैं तो बोलूँगी यहाँ पर अवॉइड ही करना, क्योंकि यहाँ पर सभी की स्किन बहुत ज़्यादा थिन होती है और वेन्स भी होती हैं, और मुझे तो निडल से वैसे भी डर लगता है, तो मेरे लिए तो एक बहुत बड़ा टास्क था, लेकिन माँ के लिए तो कुछ भी है ना। आज का दिन स्पेशल था क्योंकि आज था मेरा बर्थडे, इसीलिए मैं आई थी टैटू बनवाने के लिए। और यहाँ पर मैंने अपने भाई को पकड़ लिया था क्योंकि मुझे सच में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था और मैं चीख चिल्ला रही भी थी। खैर, टैटू की एक लेयर तो हो चुकी थी, दूसरी लेयर होनी बाकी थी, तो बस वही हो रही थी। जैसे ही एक लेयर कंप्लीट हुई मुझे लगा हो गया, मगर भैया ने बोला इसका दोबारा टचअप करना पड़ेगा, तो भैया लग गए दूसरी लेयरिंग करने में। मेरा पूरा हाथ रेड हो चुका था, स्वेलिंग भी होने लगी थी और भैया ने बोला था ब्लीडिंग होगी लेकिन इतनी नहीं होगी जितनी आपको लगेगी। ये था मेरा टैटू जो कि हो चुका था रेडी। अब COMMENTS करके बताना आपको कैसा लगा। 10 मिनट तक ऐसे ही टैटू को खुला छोड़ना था, उसके बाद उसमें लगनी थी सेफ्टी टेप। ये टेप इसलिए लगाई जाती है ताकि इसमें कोई पानी या मॉइस्चर ना जाए, वरना आपका टैटू खराब हो सकता है। आपने भी मम्मी नाम का टैटू करवाया तो मुझे COMMENTS में बताना, और मेरा टैटू कैसा लग रहा है वो भी COMMENTS में बताना। बाय बाय, मिलते हैं कल सुबह 11 बजे एक नई वीडियो के साथ। I love you all, bye.